नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MedicalGuru चैनल पर। आज हम Enterogermina Probiotic Capsule के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Enterogermina Capsule का मुख्य उपयोग पाचन रोग और दस्त की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए इस कैप्सूल के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह कैप्सूल कैसे काम करती है, कहाँ इस्तेमाल होती है, इस कैप्सूल के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस कैप्सूल से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक जरूर देखें। सैनोफी इंडिया लिमिटेड कंपनी की चार कैप्सूल की यह स्ट्रिप आपको एक सौ बासठ रुपये में डॉक्टर के पर्ची पर किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी। बात करते हैं इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट के बारे में। Enterogermina Capsule में Bacillus clausii two billion spores यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद बेसिलस क्लॉसी यह एक प्रोबायोटिक है जिसका उपयोग वयस्कों और बाल रोगियों में तीव्र दस्त के उपचार के लिए किया जाता है। साथ ही हेलिकोबैक्टर पाइलोरी संक्रमण के उपचार के लिए एक सहायक चिकित्सा के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बात करते हैं इस कैप्सूल के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग बच्चों और वयस्कों दोनों में दस्त के उपचार के लिए इस्तेमाल किया जाता है और साथ ही यह एक प्रोबायोटिक है जो आंत और आंतों के स्वास्थ्य में बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करता है और साथ ही डिसविटामिनोसिस यानी कि विटामिन उत्पादन में असंतुलन को ठीक करने में मदद करता है और साथ ही पुराने दस्त के इलाज में यह मदद करता है और आंतों में संक्रमण के इलाज में भी यह उपयोगी है और साथ ही बच्चे की प्रतिरक्षा को मजबूत करने में मदद करता है और साथ ही यह पुराने गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकारों से राहत प्रदान करता है। बात करते हैं इस कैप्सूल से होने वाले साइड इफेक्ट की। आमतौर पर इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता है। हालांकि कुछ मामलों में अति संवेदनशीलता प्रतिक्रिया जैसे कि त्वचा पर लाल चकत्ते और पित्ती जैसी समस्या हो सकती है। बात करते हैं यह कैप्सूल लेने से पहले हम क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपको इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस कैप्सूल का इस्तेमाल ना करें। यदि आप कोई और मेडिसिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म करिए ताकि आपको ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। यदि इस कैप्सूल का इस्तेमाल गर्भवती महिला या फिर स्तनपान करने वाली महिला को करना हो तो गायनेकोलॉजिस्ट की सलाह जरूर ले, उसके बाद इस कैप्सूल का इस्तेमाल करें। इस कैप्सूल को बच्चे को डॉक्टर की सलाह लेके ही इस्तेमाल करें और साथ ही इसे किसी ठंडी, सूखी और अंधेरी जगह में स्टोर करें। बात करते हैं इस कैप्सूल के डोज के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस कैप्सूल का डोज आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ लें। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस कैप्सूल का डोज अलग हो सकता है, इसलिए इस कैप्सूल का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। अडल्ट व्यक्ति दिन में दो से तीन कैप्सूल ले सकते हैं, जबकि बच्चे दिन में एक से दो कैप्सूल ले सकते हैं। इस कैप्सूल को अपनी जीभ पर रखें और मीठे पानी दूध, चाय या फिर संतरे के रस के साथ निगल ले या फिर अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए और Medical Guru चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।